अबिनन्दन में साथ की वीवा में पर्योजना इस्थम पर कोपस्तिर समस्त माननी जनप्रतिनी गणों, चास्तिय अधिकारियों वो पर्योजना में सहभागी संस्थाओं के पदादिकारियों का भी अबिनन्दन है 750 मेगावाट चंताची दीवा साथ उज़ा पर्योजना एकी इस्थान पर क्रियानवित विश्व की ब्रहत्रम साथ पर्योजना में से एक है यह हमारे स्वभाव का विशय है कि आज इस पर्योजना का शुभारम माननी ब्रहान मंत्री महोदय के करकमलों से आप सभी महानुभावों की उपस्तिती में संपन हो रहा है इस पर्योजना की अधार्शिला माननी मुक मंत्री जी वा माननी मंत्री विद्युत नवीन वा नवकरणी उज़ा सी आरके सिंगी के द्वारा बिनाम्त 22 दिसंबर 2017 को विवा में रखी गई थी जिवाजमूर्ट रूप ले रही है और भारत के सौर उज़ावत पादन में महत्पूंध योगदान ले रही है इस पर्योजना ने सौर उज़ाव में नवीन पतिमान स्थापित किये हैं जिसका अनुसरुन कर अब अन्य प्रदेशों में सौर पर्योजनाओं के स्थापित होने का मार्ग शठ्स हुआ है पर्योजना क्यान्दन के संभव ने हमें ये विश्वाज दिया है कि आप ब्रहद और अत्यंत ब्रहद पर्योजनाओं की योजना बना सकते हैं उन्हें साकार कर सकते हैं, उन्हें मोर्त रूप दे सकने में सख्षम हैं। माननी प्रधान मंत्री जी के अपेच्छा रहती है कि समय परविजनों करना के बन स्वी गणेश हो बलकि उनकी पूर्ता भी सुनिश्षित की जाए और यह पर्योजना इसी बात का प्रमान जी है। हम बौरवान के थे हैं कि मद्रप्रदेश माननी प्रधान मंत्री महोदे द्वारा दिखाये गई पत्पर निरंतर अग्रशा है। माननी मुख्यमंत्री महोदे जिनकी जीजियर शाह और करमट सा निश्च नई उपलब्धियों को वार्जेश करने के लिए हम सब को प्रेरेज करती रहती है। मानी मुख्यमंत्री महोदे जी आगरे करूँगा कि वे पर्योजिना वामजप्रदेश की नवीन वा नप्चरणी उर्जा के शेत में प्राथ उपलब्धियों वार्जेन का निश्च ना के संब्ध में अपना सारगर्वित उद्बोदन दिनेंगा कर स्टेंग। परम-आधर्णी प्रधान मंत्री जी, सम्मानी राजपाल जी, ऊर्या मंत्री आदर्णी आरके सिंग जी, सम्मानी धावर्चन जी, नरेन सिंह तॉमर जी, धर्मेंद्र प्रधान जी, प्रिलाद प्रटेल जी सांसद्वाय जो परियोजना इस्थल पर उपस्चित है आदर्नी जनादन मिस्रा जी, राजमनी प्रटेल जी इस्थानी विदायक नाजेन सिंग गूर जी जिनका इस परियोजना को आगे बढ़ाने में महित्पून योगदान रहा है माननी राजन्र सुकल जी, डिवराज सिंग जी, केपी दरफाटी जी, स्यामलाल दुवेदी जी, प्रदीर पटेल जी, ग्रीस गोतम जी, पंचुलाल प्रिजापती जी और इस कारिकम को देखो और सुन रहे मेरे सभी बेहनों और भाईों सबसे पहले, हमारे एसस्वी प्रधान मंतरी, श्रीमान नरेंदर मोदी जी का फिर जैसे स्वागत करता हूँ, अविनदन करता हूँ कबर अपनी और से नहीं मदप्रेश की सारे साथ करोर जनता की ओर से वे कल्कनाशील मस्टिस के धनी है, मैंना आफ आइडियाज है और मुझे कहते प्रसमत आए कि मदप्रेश सौर उर्जा के छेत में जो आगे बढ़ा है उसके पीछे मानी प्रधान मंतरी जी की प्रेरना है जब मानी प्रधान मंतरी जी मुख्र मंतरी थे गुजराच के और मैं मदप्रेश का मुख्र मंतरी था उस समय भी उन्होंने मुझे सला दे की कि भविस्त्र की उर्जा सौर उर्जा है ये मानी प्रधान मंतरी की 278 की बात है और आपने कहा था कि छेत में हम उतेजी से आगे बढ़ना चाहिए मेरे मन में एक सनकोच था तब सौर उलजा की दरें 15-16 रुपया प्रिती यूनिट हुआ करती थी और ठर्मन की जो दरें होती थी वो 3-4 रुपया के आसपास होती थी लेकिन तब भी आपने गुजरास में तेजी से काम किया था आपकी प्रेणा क्राप्ट करके 2010 में हमने रिन्वर एनर्जी का नया डिपार्टमेंट बनाया और मानी प्रधानमंत्री की पहली परियोजना जो एसिया की सबसे बड़ी सोलर पावर परियोजना थी वो थी नीमच उसका उद्गातन भी आपके करक अमलों के द्वारा जब आप गुजरास के मुख्मंत्री वा करते थे तब मद्द प्रेश के नीमच में आपने किया था और तब से फिर हमने लगाता आप मिरंतर प्यास किया इस शित्म और तेजी से आगे बढ़ें और मुझे खुशी है यहां राजन सुकला जी, नागन सिंग, गौर्ण जी बैखे हम लोगों ने चर्चा की हमारे पास रीवा जिले में काफी बड़ा हिस्सा बंजर भूमी का फाइरिंग रेंट्रूम पे जिसका इस्तेमाल होता था पड़ा था तब मन में ये विचार आया कि हम स्कोलर पावर प्रांट इस्थापित किया जाता है, जिया जा सकता है इस विचार को हमने आगे बढ़ाया और मुझे कहते हो खुसी है कि 2017 में हमने इसका काम कारम हुटिया मानि आरके सिंगी या बैठे हैं उर्जा मंतरी भारत सरकार वो केपा पूरबग महां आये थे कायर कम इस्थल पर मुझे बताते हुए प्रसंदता है कि हमने जो निवदाओं में नवाचार किये उसके कारण तदकाली समय का मैं आज की बात नहीं कर रहा तदकाली समय का नींकम टेरिफ दो रुप्या संतानवे पैसे प्रती उनिट प्राप्ट हुआ जबकि उस समय तदकाली परियोजनाओं के जो रेट आते थे वो सारे चार और पांच रुपे के आसपास आते थे और वो भी बाईविल्टी जैप फंडिंग के साथ बिना बाईविल्टी जैप फंडिंग के सोलर परियोजनाओं को पूरा करने की करतानी की जा सकती थी ये बिना बीजीयस के हमारे दो रुप्या संतानवे पैसे रेट आए जो नवाचार के उसके कारण कबदरे प्राप्थूई जिससे देश में बिजनी की धरों में भी भारी गिरावट आई मुझे ये बताते हैं भी खुशी है कि इस निविदा माडल को भार सरकौरदारा मानिक किया जाकर सभी राज्यों और केंड़ी संस्थां को अंफरंट करने के लिए निर्देशिद भी किया गया और अंतरराश्टी इस तरह पर बिसलेंग जैसे संस्थां द्वारा भी परियोजना को नवाचारों के लिए मानिता दी गई और इसी का परिणाम के रीवा सौर परियोजना ने सौर उर्जा के छेतर में नए किर्किमान रचे हैं जिस इसे गेम चैंजर परियोजना की रूप में मानि किया गया है मानि प्रधान मत्वी जी इस परियोजना की जो महत्मून उप्लब्धिया है वो मैं देश को बताना चाहता हूँ एक तो रिवा सौर परियोजना प्रधम सौर परियोजना जिससे प्राप्त विद्धुत थाती उर्जा से प्राप्त विद्धुत से सस्ती है इस परियोजना से प्रधम बार ओपन एक्सिस के माद्धम से राज के बाहर किसी द्रफसाइक संस्थान दिल्ली मेंटरों को बिजली प्रदान की जा रही है 24 परिशत बिजली दिल्ली मेंटरों को जा रही है बाकी का लाब मदप्रेस उठा रहा है आंत्री ग्रिट समायोजन हेत्म वाल्ड बैंक और सीटी एफ रिंट राप्र करने वाली ये देश की प्रिखम परियोजना है जिसे विस्पेंका रिंट बिना राजसासन की गारंटी के बिला है और इस रिंट क्लीन टेकलोजी फंड के अंतरगत ये रिंट स्वी कृत किया गया है जो 0.25 प्रिशत की निश्चित दर पर प्राप्ट हुआ है परियोजना से सालाना जिसके लिए माननी प्रधानमती ये सदेफ चिंतित रहते हैं कैसे परियावरन और विकास की भी संतुलन बनाया रखा जा सके परियोजना से सालाना 15.7 लाग तन कारवन डायक्साइड उच्ट सरजन को रोका जा रहा है जो दो करोर साथ लाग स्वेड़ों के वैस्वेड़ों के लगाले के बराबर है परियोजना को ट्रांजेक्शन संदचना के लिए बाइल रेंग प्रिजडेंट पुरुषकार भी प्राप्ट हुआ है इस परियोजना के द्वारा भारत में पहली बार तिरिस्तरी भुक्तान सुरच्छा पद्धती लागू की गई है जिससे इतनी कम दरें आई है मानी पुद्धानमंत्री जी आपने लक्ष तैकिया दो हजार बाइस तक एक लाख मेगावाड सौर उर्जा भारत में उस्वारिस करनी है इस लक्ष को प्राप्ट करने दे आपकी प्रेयना से ही मद्धप्रेस कोई कसर नहीं छोड़ेगा इस परियोजना को पूरा करने के बाद हमने मद्धप्रेस में पंद्रासों मेगावाड की तीन परियोजना और चिन्हित्य है आगर साजापुर नीमच सौर भार्ग परियोजना इन तीनों परियोजना के लिए भी हमारे टेंदर जाजी कर दिये गए हैं और इन परियोजनाओं से उत्पादित विद्धु का सईयोजन नैसल ग्रिट के माध्यम से होगा जिससे सफ्ती बिज्धी परियोजनाओं के अलावा भारती रेलवेग सहित आठ राज्यों को मिल सकेगी इस परियोजनाओं को भी हमारी कौसिस है कि 2022 के अंसदख पूरा कर लिया जाए परियोजनाओं से सालाना 33 साथ 10 के बरावर कारवन आकसाइड उच सरजन को रोका जा सकेगा जो साले 5 करोर 20 के बेड़ लगाने के बरावर होगा मानी प्रधान मंत्री जी आपको ध्यान होगा एक बार आपने मुझे ये बताया था कि सरदार सरवर परियोजनाओं के जो नहरे हैं उन नहरों में जो जल वहता है उसके उपर सोलर पैनल लगा के हम सौर उर्जा का उत्पादन भी कर सकते हैं और पानी के बास्ती करण को रोक के हम पानी को उड़ने से बचा सकते हैं वहीं से प्रेण अले कमानी प्रधान मत्री जी हमने मदप्रेस मे ना नर्मदा मैया के उपर जो ओमकार इस पर हमारा बांध बना है उस ओमकार इस बांध में 600 मेगाबाट की सोटिंग सोर परियोजना को निस्पादित करने की योजना बनाई है उस पर हम तेजी से काम कर रहे हैं प्रारंबिक सर्वे हमारा पूरा हो गया है और हम तेजी से इस परियोजना पर भी मानी प्रधानमंद्री जी कांग करेंगे हमने इसके अत्रिक छतरपुर में 1500 मेगाबाद मुर्याना में 1400 मेगाबाद कि सौर परियोजना पर भी तेजी से काम कारण हुग गया है और ये परियोजना है हम 2022 तक जो एक लाख मेगाबाद विद्धत को उत्पादन का लक्ष है तब तक हम पूरा करेंगे और ये परियोजना है तूरी करने के बार मद्ड़क देश का योगडान सौर पूर्जा के छित्र में दस हजार मेगाबाद होगा इसके अप्रिक दोहजार मेगाबाद हम बिंड इनर्डी ब्यूत पादित करने के लगातार प्यास में लगे हुए हैं हम सौर पम सौर रूप परियोजना पर भी तेजी से काम कर रहे हैं 14,250 किसानों के लिए 16 पम इस्थापित किये जा चुके हैं और हमारी जो सौर रूप का परियोजना हैं उनके रेट भी हमें नवाचारों के कारण एक रुप्या 38 पैसे प्रिक यूनिट प्राप्षिए हैं मैं जादा विस्तार मना जाते हुए के बन ये निवेदन करना चाहता हूँ कि सौर पूर जाए और इनर्जी के छेतर में जो दुनिया को क्राइबिट चैन्च के कारण लुकसान होगा उसे बचाने का जो आपका प्रियास हैं उन प्रियासों को पूरा करने में मदप्रेस पूरी तरह से सहवागी होका हम कोई कसर नहीं छोड़ेंगे मानि प्रधानमंद्री जो आप निर्भर भारत बनाने का लक्ष और संकल्प आपने लिया है उसको पूरा करने के लिए भी आतु निर्भर मदप्रेस बनाने का संकर्थ हमने लिया है उसका रोडमेप भी तयार है वो रोडमेप भी तयार करके मैं आपके पास भी भेजने बाला हूँ कुछी चीजों पर हमने तेजी से काम प्रारंग किया है इस परियोजना के लोकारपई के लिए आपने समय दिया उसके लिए मैं आपका हिर्दय से आभारी हूँ और कोरोना के संकत के समय गरीब कल्यान जोजना बना कर आप राज्यों के गरीबों पूर्देश के गरीब लेकिन राज्यों के माध्धम से जो सहोग कर रहें वो अधुप और अभुद पूर्व है मदपेस के तो 24 जिले जो हमारे गरीब जिले थे उनको लगातार महरोजगार मिलता रहे उस गरीब कल्यान रोजगार योजना में आपने संब्लित किये उसके लिए मैं धन्यवाद देता हूँ और एक वालियर चम्बल शेत्र के लिए बड़ी सोगात भारत सरकार का आपका आशिरवाद का आप्थ हो रहा है वो चम्बल एक स्पेस दे बनाने की परियोजना जिससे चम्बल के दियरों में इंडस्टेल टाउन इस्थापित करने की हमकेबल रोड ने बनाएंगे हम लोग प्रियास करेंगे वो चम्बल वाली और शेत्र की तस्वीर और तक्दीर बदल देगा उसके लिए भी आपका आशिरवाद मिल रहा है इसके लिए मैं आपको हिर्दे सो धन्यवाद देता हूँ एक बार मज़पेश की साहे साथ करोड जन्ता की ओर से फिर आपका स्वागत और अभिनादन करते हुए मैं आपनी बास समात करता हूँ बहुत बहुत भी अन्यवाद माननी मुक्त मंत्र महोदे माननी प्रधार मंत्री महोदे के विनम्र निगेदन है कि वे अपने कार्कमणों से रिवा अर्वाद ना मेगा स्वावाद परियोजना खोड़ा आपको समध्वेश करने का करेंगे खड़े ना मंत्री ठाएं धन्यवाद धन्यवाद अधरनी सुदानम्पी महोदे हमें सबसब पर परविजना के विशाए में एक संचिप वीडियो पाज़ा कर रहे हैं भारत में हमने दुनिया का सबसे बड़ा नभी करणिया उर्जा विस्तार कारकम सुदू किया है हम 2022 तक रिन्योबल से 175 गीगावर्ट विजली उत्पन करेंगे जिसमें से 175 गीगावर्ट विजली उत्पन करेंगे जिसमें से 100 गीगावर्ट विजली सौर उर्जा से होगी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की नेत्रित्व में अक्षय उर्जा को प्रोथसाहित करने की ऐसी प्रतिबधता देशी नहीं, दुनिया के लिए भी नया अनुभव है प्रधान मंत्री जी के इस महत्वा कांक्षी मिशन में महत्वपूर्ण योगदान दे रही है मध्यप्रदेश की रीवा अल्ट्रा मेगा सोलर परियोजना इस परियोजना का शिला न्यास मध्यप्रदेश की मुख्य मंत्री श्री शिवराज सिंग चोहान इवं केंद्रिय उर्जा मंत्री श्री आरके सिंग के करकमलों से 22 दिसंबर 2017 को संपन्न हुआ था 4,305 करोड रुपे की लागत से तयार इस परियोजना की उत्पादन क्षमता 750 मेगावाट की है देश में अत्यंत नियून दरों पर सौर उर्जा का उत्पादन किया जा रहा है इसका 24 फी सदी हिस्सा दिल्ली मेट्रो को और शेश बिजली का लाब मध्यप्रदेश को मिल रहा है उत्पादन और उपियोगिता के साथ ही इस परियोजना में परियावरन का भी ध्यान रखा गया है इस परियोजना के चालू हो जाने से यहां कार्बन डायोकसाइड के सालाना उत्सरजन में 15.7 लाख टन की बचत होगी जो 2.6 करोड विकसित पेड़ लगाने के पराबर है मध्यप्रदेश उर्जा विकास निगम और सोलर एनरजी कॉर्पोरेशन आव इंडिया का संयुक्त उपकरम विकास का शामदार प्रयास साबित हुआ है इसके साथ ही ये प्रोजेक्ट अक्षे उर्जा को बढ़ावा देने के उस मिशन में भी योगदान दे रहा है जिसका बीड़ा प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने देश और दुनिया को ग्लोबल वार्मिंग से बचाने के लिए उठाया है अक्षे उर्जा बढ़ाई नया भारत बना अधननी प्रधार मंत्री महोदेट से विनम्र निविदन है कि वे अपने आशी स्थनों से हमें अनुग रहीत करें मद्द प्रदेश के राजपाव श्रीमत्रिया आनंदिवेन पतेन जी मद्द प्रदेश के मुख्यमंत्री स्रिमान सिवराज सी जी केंद्रीय मंत्री परिशत के मेरे सायोगी आरके सी जी ठावर्चन गहलोज जी नरेंद्र सी तोमर जी धर्मेंदर प्रधान जी प्रणासी पटेल जी मद्द प्रदेश मंत्र मंडल के सदस्य गण सांसत विधाय गण और रिवा सहीत पूरे मद्द प्रदेश के मेरे प्यारे भाई और बहनो नवस्तार आज रिवा ने वाकई इतिहास रच दिया है रिवा की पहचान मान नर्वदा के नाम से और सफेद बाग से रही है अब इसमें एशिया के सबसे बड़े सोलर पावर प्रोजेक्ट का नाम भी जुड़ गया है इसका आस्मान से लिया गया वीडियो जब हम देखते हैं तो लगता है कि खेतों में हजारों सोलर पैनल जैसे फसल बनके लह लहा रही है या ऐसा भी लगता है कि किसी गहरे समुंदर के उपर से गुजर रहे हैं जिसका पानी बहुत नीला है और इसके लिए मैं रिवा के लोगों को मद्दप्रदेश के लोगों को बहुत बहुत बधाई देता हूं शुपकामनाई देता हूं रिवा का ये सोलर प्लांट इस पूरे ख्षेत्र को इस दसक में उर्जा का बहुत बड़ा केंद्र बनाने में मदद करेगा इस सोलर प्लांट से मद्दप्रदेश के लोगों को यहां के उद्योगों को तो बिली मिलेगी ही दिली में जैसा आभी शिवराज जी बता रहे थे मेट्रो रेल तक को रिवा से लाब मिलेगा अब रिवा वाला सान से कह पाएगा कि दिली की मेट्रो हमारा रिवा चलाता है इसके अलावा रिवा की ही तरह साजापूर, नीमच और छत्तरपूर में भी बड़े सोलर पावर प्रांट पर काम चल रहा है उमकार इश्वर डेम पर तो पानी में तैरता हुआ सोलर प्रांट और मुझे पका भरोजा है कि आप जो योजरा बना रहे हैं उसको पूरा करके रहोगे ये तमाम प्रोजेक जब तैयार हो जाएंगे तो मद्द प्रदेश निश्चित रुप से सस्ती और साथ सुथ्री बिजली का हब बन जाएगा इसका सबसे अधिक लाप मद्द प्रदेश के गरीब मद्यमबर के परिवारों को होगा किसानों को होगा हमारे आदिवासी भाईयों बहनों को होगा साथियों हमारी परंपरा में हमारी संस्कृती में हमारे रोजमरा के जीवन में सूर्य उपासना का एक विशे स्थान है हमार यहां कहा गया है पुनातुमा पुनातुमा तक सवितुर्य औरेडियम यानि जो उपासना के योग्य सूर्य देव है वो हमें पवित्र करे पवित्र ताकी यही अनुभूती आज यहां रिवा में है हर जगर पर हो रही है सूर्य देव की इसी उर्जा को आज पूरा देश अनुभव कर रहा है यह उनीक आशिरवाद है कि हम सोलर पावर के मामले में दुनिया के टोप पाँच देशों में पहुँच गए है साथियों सूर्य उर्जा आज की नहीं बलकि 21 सदी की उर्जा जरुरतों का एक बड़ा माद्यम होने वाला है क्योंकि साथ उर्जा शौर है प्योर है और सिक्योर है शौर इसलिए क्योंकि उर्जा के बिजली के दूसरे स्रोथ खत्म हो सकते हैं लेकिन सूर्य सदा सर्वदा पूरे विश्व में हमेशा ही चमकता रहेगा प्योर इसलिए क्योंकि ये परिया वरण को प्रदूसित करने के बजाएं उसको सुरक्षित रखने के में मदद करता है और जैसे शौर है प्योर है सिक्योर इसलिए क्योंकि आत्मन निर्भरता का एक बहुत बड़ा प्रतीच है बहुत बड़ी प्रेणा है ये हमारी उर्जा जरूरतों को भी सुरक्षित करता है जैसे जैसे भारत विकांस के नए सिखर की तरफ बढ़ रहा है हमारी आशाएं आकांसाएं भी बढ़ रही है और वैसे वैसे हमारी उर्जा की बिजनी की जरूरते भी बढ़ रही है ऐसे में आत्म निर्भर भारत के लिए बिजनी की आत्म निर्भरता बहुत आवशक है इसमें सोर उर्जा एक बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाली है और हमारे प्रयास भारत की इसी ताकत को विस्तार देने के है साथियों जब हम आत्म निर्भरता की बात करते हैं प्रगती की बात करते हैं तो एकोनोमी उसका एक एहम पक्ष होता है पूरी दुनिया के निती निर्माता बर्सों से दुविदा में है कि एकोनोमी की सोचे या एन्वार्मेंट की सोचे इसी उख़ों में फैसले कहीं एक पक्ष में लिये जाते हैं और कहीं दूसरे पक्ष में लिये जाते है लेकिन भारत ने ये दिखाया है कि ये दोनों एक दूसरे के विरोधी नहीं है बलकि एक दूसरे के सहयोगी है स्वच्छ भारत अभियान हो हर परिवार को LPG और PNG का साथ सुत्रा इंद्रन से जोडने का अभियान हो पूरे देश में CNG आधारित वाहन विवस्ता इसके लिए बड़ा नेटवर्क बनाने का काम हो देश में बिजनी आधारित परिवर अभण के लिए नएने रिसर्स होने वाले हैं कुछ प्रयास होने वाले हैं ऐसे अनेक प्रयास देश में सामान्य मानवी के जीवन को बहतर और एंवार्मेंट फ्रेंडली बनाने के लिए लगातार किये जा रहा है भारत के लिए एकोनामी और एंवार्मेंट दो अलग अलग पक्ष नहीं है बलकी एक दूसरे के पूरक पक्ष है साथियों आज आप देखेंगे कि सरकार के जितने भी कारकर्म है उनमें परियावरन सुरक्षा और इज अफ लिविंग को प्राफिक्ता दी जा रही है हमारे लिए परियावरन की सुरक्षा सिर्फ कुछ प्रोजेक्ष तक सिमित नहीं है बलकी ये वे अफ लाइफ है जब हम रिन्यूवल एनर्जी के बड़े प्रोजेक्ष लाउंच कर रहे है तब हम ये भी सुनिश्चित कर रहे है कि साफ सुफ्री उर्जा के प्रती हमारा संकत जीवन के हर पहलू में दिखे हम कोशिश कर रहे हैं कि इसका लाप देश के हर कोने समाज के हर वर्क हर नागरित तक पहुँचे मैं आपको एछोटा सा उदाहर देता हूँ साथियों बीते छे साल में लगभग शत्तीस करोड ये आकड़ा बहुत बड़ा है चत्तीस करोड एलीडी बल्ब्स पूरे देश में वित्रित के लिए जा चुके है एक करोड से ज़्यादा एलीडी बल्ब देश भर में स्ट्रीट लाइट में लगाए गए है और सुनने में तो ये बहुत सामान्य बात लगती है ऐसा इसलिए लगता है क्योंकि सामान्य तोर पर जब कोई सुवीदा हमको मिलती है हम उसके आदी हो जाते हैं तो उसके इंपेक की या उसके होने या नहोने की हमें कुछ महसूस है नहीं होता हम ज़्यादा चर्चा भी नहीं करते हैं इस प्रकार की चर्चा तभी होती है जब वो चीज हमारे पास नहीं होती है साथियो ये छोटा सा दुजिया एलीडी बल्ब जब नहीं था तो इसकी जरुरत अनुवो होती है लेकिन उस समय कीमत पहुंचे भार थी बिकता भी नहीं था लोग खरिटे भी नहीं थे बनाने वाले भी आगे नहीं आते थे तो छे साल में क्या हुआ कौन सा बढ़ लावाया एलीडी बल्ब की किमत उस समय जो थी उससे आज दस गुना गट गई है यानि अगर उस समय चार सो रुपया थी तो आज चालिस रुपया हो गई अगर तीन सो थी तो तीस रुपया हो गई अनेक कमपनियों के बल्ब इसके बीच मेनिफेक्टर रसमेस परदा हो गई बल्ब बाजार में आ गए दामगरते गए और जो काम पहले सो दो सो वाट के बल्ब करते थे वो अब नव या दस वाट के बल्ब करने लगे है उतना ही उजाला दे रहे गरों और गलियों में एलीडी लगाने भर से ही हर साल करीब छैसो अरब यूनिट बिजली छैसो अरब यूनिट बिजली इसकी खपत कम हो रही है बिजली की बचत हो रही है और लोगों को रोषनी भी अच्छी मिल रही है इतना ही नहीं हर साल लगब चोबीस हजार करोड रुपिय की बचत हमारे देश के खास करके मध्यंबर के परिवार के जेब में बचते है हर वर्ष चोबीस हजार करोड रुपिय ये बचत छोटी नहीं है मद्यमबर, निम्न मद्यमबर के जीवन में तो इसके करण बहुत नहीं एक रोशनी प्रदा हो जाती है यानि LED बब से बिजली का बिकम हुआ है इसा एक और महत्पपून पहलू है LED बब से करीब शाड़े चार करोट तन कम कार्बन डायोगसाइड परियावरण में जाने से रुक रही है यानि प्रदूशन कम हो रहा है साथियों बिजली हर किसी तक पहुँचे परियात बिजली पहुँचे हमारा वातावरान हमारी हवा हमारा पानी भी सुद्ध बना रहे इसी सोच के साथ हम निरंतर काम कर रहे हैं यही सोच सवर उर्जा को लेकर हमारी नीती और रहन निती में भी स्पस्ट जलकती है आप सोचिए साल दोजार चौदा में सोलर पावर की कीमत साथ आठ रुपे प्रती यूनिट हुआ करती थी और जैसे सिवराजी ने बताया उसके पहले तो और ज़्यादा थी आज यही कीमत सवा दो से धाई रुपे तक पहुँच चुकी है इसका बहुत बड़ा लाब पुद्योगों को मिल रहा है रोजगार निर्मान में मिल रहा है देश वाचियों को मिल रहा है देशी नहीं पूरी दुनिया में इसकी चर्चा है कि भारत में सोलर पावर इतनी सस्थी कैसे है जिस तरह से भारत में सोलर पावर पर काम हो रहा है ये चर्चा लगातार होने वाली है, चर्चा बढ़ने वाली है और लोग भारत से सिखने का प्रयास भी करने वाले है ऐसे ही बड़े कदमों के कारण भारत को clean energy का सबसे attractive market माना जा रहा है आज जब renewable energy की तरफ transition को लेकर दुनिया में चर्चा होती है तो इसमें भारत को model के रुप में देखा जाता है साथियों, दुनिया की समग्रम मानोता की भारत से इसी आशा, इसी अपेक्षा को देखते हुए हम पूरे विश्व को जोडने में जुटे हुए है इसी सोज का परड़ाम, आइसा यानि International Solar Alliance, आइसा इसका हमने निर्मान किया है वन वर्ड, वन सन, वन ग्रिर के पीछे की यही भावना है ये सौर उर्जा के बहतर उत्पादन और उप्योग को लेकर एक पूरी दुनिया को इखठा करने का प्यास है ताकि हमारी धर्ती के सामने खड़ा बड़ा संकट भी कम हो सके और छोटे से छोटे गरीब से गरीब देश की बहतर बिजली की जरुरते भी पूरी हो सके शाथियों एक प्रकार से ज़िए सौर उर्जा ने आम ग्रहकों को उत्पादक भी बना दिया है पूरी तरह से बिजली के बटन पर कंट्रोल सामन्य नागरिक को दे दिया है बिजली पैदा करने वाले बाकी माध्यमों में सामन्य जन्की भागिदारी ना के बराबर रहती है लेकिन सावर उर्जा में तो चाहे घर की छत हो दबतरिया कारखाने की छत हो कहीं पर भी थोड़ा स्पेस हो इसमें सामन्य जन्की अपनी आवशक्ता की बिजली पैदा वो कर सकता है और इसके लिए सरकार व्यापक प्रोथसान भी दे रही है मदद भी कर रही है बिजली उत्पादन में आत्म निर्भरता के इस अभियान में अब हमारा किसान हमारा अन्य दाता भी जुड रहा है अन्य दाता उर्जा दाता भी बन सकता है साथियों हमारा किसान आज इतना सक्सम है इतना समसाधन संपन है कि आज वो एक नहीं दो-दो तरह के प्लांट से देश की मदद कर रहा है एक प्लांट तो वो है जिन से पारमपारिक खेती होती है और जो सदियों से करता आया है और हम सभी को अन्न मिलता है भोजन मिलता है किसान हमें भूका ने रहने देता है उसके लिए वो पसीना बहा आता है लेकिन अब दूसरे तरह की भी प्लांट भी हमारे किसान के लिए आउसर बना कर के उसके खेत में दस्तक दे रहा है और जिससे खेत की आवशक्ता घरों की आवशक्ता वहां तक बिजली पहुंच भीच सकती है जो पहला प्लांट है जो पारमपारी खेती है वह हमारा किसान ऐसी जमीन पर लगाता है जो उपजाव होती है लेकिन यह जो दूसरा सोलर एनर्जी प्लांट है यह ऐसी जमीन पर भी लगेगा जो जमीन उपजाव नहीं है पानी नहीं है फसल के लियाद से वो जमीन अच्छी नहीं है यानि कि किसान की वो जमीन जहां फसल उगाने में बहुत खर्चा हो जाता है और कोई गारंटी नहीं होती है अगर बारी स्टोड़ी उपर नीचे हो जाए तो सब बरबाद हो जाता है उस जमीन का उप्योग भी होगा उससे भी किसान की आमद नी बढ़ सकती है कुस्व योजना के माद्दम से आज किसानों को अत्रिक जमीन पर ऐसे सोलर प्लांट लगाने में मदद करने की योजना काम कर रही है खेतों में ही जो सोलर बिजली पैता होगी इस से हमारे किसान अपनी जरुरतें भी पूरी कर पाएंगे और अतिरिक्त बिजली को बेज भी सकेंगे मुझे पुरा विश्वास है कि मद्द प्रदेश के किसान साथी भी अतिरिक्त आयके इस साधन को अपनाने और भारत को पावर एक्सपोर्टर उर्जान निर्यातक बनाने के इस व्यापक अभ्यान को जरूर सफल बनाएंगे ये विश्वास इसलिए अधिक है क्योंकि मद्द प्रदेश के किसानों ने संकल्प को सिद्धी में बदल करके दिखाया है आपने जो काम किया है वो हर किसे के लिए प्रेणा का कारण बना हुआ है जिस प्रकार आपने गेहू उत्पादन के मामले रेकॉर्ड बनाया दूसरों को पिछे छोड़ दिया वो प्रसौंस नहीं है कोरोना के इस मुश्किल समय में किसानों ने जो रिकॉर्ड तोड उत्पादन किया मद्द प्रदेश की सरकार ने रिकॉर्ड तोड खरीट की उसके लिए भी आप प्रसौंसा के पात्र है और इसलिए बिजली उत्पादन के मामले में भी मद्द प्रदेश के सामर्थ पर मुझे पूरा भरोसा है उमीद है कि एक दिन ये भी ख़बर आएगी कि कुसूम योजना के तहट मद्द प्रदेश के किसानों ने रिकॉर्ड बिजली उत्पादन की है बिजली पैदा की है भाई और भेनो सोलर पावर की ताकत को हम तब तक पुरी तरह से उप्योग नहीं कर पाएंगे जब तक हमारे पास देश में ही बहतर सोलर पैनल बहतर बैटरी उत्तम क्वालिटी की स्टोरेज उसकी कैपेसिटी का निर्मान ना हो आप इसी दिशा में तेजी से काम करना है और हम सब करके रहेंगे आत्म निर्भर भारत अभियान के तहट अब देश का लक्ष है कि सोलर पैनल सहीट तमाम उत्तरों के लिए हम आयात पर अपनी निर्भरता को खत्म करें लक्ष ये है कि अभी जो देश की सोलर पीवी मॉडूल मैनिफेक्टिरिंग केपसिटी है उसको भी तेजी से बढ़ाये जा रहे और इसलिए गरेलू मैनिफेक्टिरिंग को बढ़ावा देने के लिए अनेक जरूरी कदम उठाये जा रहे है अब जैसे कुसुम योजना के तहर लगाये जा रहे है पंपों में सोलार पंप बनाये जा रहे है गरों में लगने वाले रूप्टोप पैनल में भारत में ही बने सोलार फोटो वल्टेक्ट शेल्स और मोडूल्स इसको हमने जरूरी कर दिये गए हैं इसके अलावा सरकारी विभाग और दूसरी सरकारी संस्ताएं जो भी सोलार सेल या मोडूल खरीदेगी वो मेकिन इन्डिया ही हो ये तै किया गया है यही नहीं पावर प्लांट लगाने वाली कमपनियां सोलार पीवी मैनुफेक्टरिंग भी करें इसके लिए भी प्रोचाहन दिया जा रहा है मेरा आज इस सेक्टर से जुड़े उद्यम्यों से युवा साथ्यों से स्टार्ट अप से मसमी से यही आग रहे हैं कि आप इस अवसर को जाने मत दिजिए इस अवसर का फाइदा उठाईए भाई और भेनों आत्म निर्भरता सही माइने में तभी संबव है जब हमारे भीतर आत्म विश्वास हो आत्म विश्वास तभी आता है जब पूरा देश पूरा सिस्टिम हर देश वासी हम सब मिलकर के आत्म निर्भरता की दिशा में चल पड़े कोरोना संकर से पैदा हुई स्टितियों के बीच भारप यही काम कर रहा है सरकार यही आत्म विश्वास जगाने में जुटी है समाज के जिस तबके तक अक्सर सरकारे पहुंच नहीं पाती थी आज उन तक शरकार के संसाधन और संवेजना दोनों पहुंच रही अब जैसे प्रदान मंत्री गरीब पल्यार योजना को ही लीजिए लोकडाउन के तुरंट बात पहला कदम ये उठाया गया कि देश के असी करोड से अधिक गरीब साथियों तक प्रचे के लिए विवस्था रहें और जब लोकडाउन उठाया गया तब सरकार को लगा कि आने वाला समय तो बर्शाद का भी है त्योहारों का भी है और हमारे हाँ तो दिवाली और छट पुजा तक अब तो तहवार ही त्योहार चलते रहते और सभी संप्रजाय सभी धर्मों के तोहार रहते हैं ऐसे में गरीबों को ये मदद मिलती रहनी चाहिए इसलिए इस योजना को जारी रखा गया अब गरीब परिवारों को नमंबर तक मुप्तरासन मिलता रहेगा इतना ही नहीं दिजी क्षेत्र के लाखो कर्मिचादियों के EPF आते में भी शरकार पूरा अंसदान दे रही है इसी तरह PM स्वनिधी योजना के मार्जम से उन साथ्यों के सुद भी ली गई है जिनकी सिस्टिम तक सबसे कम पहुँच पाए होती थी आज इस योजना से रहडी ठेला लगाने वाले लाखो साथ्यों को दस हजार रुपिय तक के सस्ते रण बैंक से मिलने लगए है हमारे लिए सबसे अधीक उप्योगी हमारी ये साथी अपने छोटे से काड़ोवार को बचा सके चला सके हमारी हाई इन सारी चीजों को कभी प्राक्विक्ता नहीं रहती थी लेकिन एक सम्वेदन सिल्क सरकार होने के कारण देश की भावी पीडी को समर्पित होने के कारण आज हम लगातार कदम उठा रहे है यानि एक तरफ छोटे नगू कुटुर उद्योगों और बड़ो उद्योगों के बारे में सोचा गया तो दूसरी तरफ इन छोटे लेकिन उप्योगी कारणोबारियों के भी चिंता की गई साथियों सरकार हो या समाज संवेदना और सतर्क्ता इस मुश्किल चुनियती से निपटने के लिए हमारे सबसे बड़े प्रेणा सोथ है आज जब आप मद्वदेश को पुरेदेश को आगे भनाने के लिए रोजी रोटी भी कमाने के लिए घर से बार निकल रहे हैं निकलना पड़ रहा है तो अपनी एक और जिम्मेदारी भी हमेशा याद रखी और वो है और मैं चाहूंगा जो बात मैं बताता हूँ ये बाकी लोग भी बार-बार बताते रहें जहां भी हैं बताते रहें दो गज की दुरी, चहरे पर मास, हाथ को बीच सेकंड तक शाबू से धुलना, कहीं पर भी थूकना नहीं, ये सारे नियमों का हमें हमेशा पालन करना है, आप भी बचेंगे, आपका परिवार भी बचेगा, और आपके यार दो साफी मित्र सहयोगी, हर किसी की जिन्दगी बचाने में, आप बहुत बड़ी भूमी का अदा करेंगे, और इसलिए इन नियमों में, इस अनुशासन में, कहीं पर भी कमी मत आने देना, आपका जीवन बहुत मुल्यवान है, ना सिर्फ आपके परिवार के लिए, देश के लिए भी मुल्यवान है, और इसलिए, इन नियमों का हमें पालन करना ही है, मेरे प्यारे साथियों, एक बार फिर, आपको, मद्द प्रजेश को, इस सोलर पावर प्लांट के लिए, बहुत बहुत मैं बधाई देता हूँ, और ये कहना चाओंगा, कि प्लांट भले रिवा में लगा हो, बिजली चलो दिल्ली के मैट्रों तक पहुंचती होगी, लेकिन इसके कारण परियावरन के पक्ष में जो काम हुआ है, उसका प्रभा पूरी मानव जात्त में होने वाला है, पूरे विश्व पर होने वाला है, और इसलिए आपने एक सुरक्षित विश्व के लिए मजबूत नीव आज रिवा में डाली है, ये काम छोटा मच्छ बचता है, फिर एक बार मैं आपसे यही कहूंगा, आप सतर्क रहें, सुरक्षित रहें, स्वस्त रहें, बहुत बहुत आबार, थानिवाद मानने कदाने के महोद है, हम अभारी है महा महीं राजपान महोद है के, बहुत रहें, स्वस्त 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 रहें, स झाल झाल खेल परभाट तूट सुब्राइटा आप डेतरी सुराज़िक्स पेस झाल झाल